Good morning बच्चों, कैसे हो सभी? ठीक ठाक, बढ़िया। ओके, तो क्लास इलेवेंथ में हम चैप्टर कर रहे थे first chapter some basic concepts of chemistry, और उसमें हमने लास्ट टॉपिक कर लिया था stoichiometry का। तो stoichiometry का आज हम यूज़ करेंगे। आज हम एक नए टॉपिक पढ़ेंगे, उसका नाम है limiting reagent. वो क्या होता है अभी जानेंगे, तो शुरू करते हैं। तो we have limiting reagent. तो limiting reagent क्या होता है, जैसे कि नाम से क्लियर हो रहा होगा, लिमिटिंग का मतलब होता है जिसकी अमाउंट फिक्स हो, ठीक है। तो ये टॉपिक इस बारे में है कि जब हमारे पास कोई केमिकल रिएक्शन होती है तो उस केमिकल रिएक्शन में रिएक्टेंट होते हैं और रिएक्टेंट कंबाइन करके बनाते हैं प्रोडक्ट। अब मान लेते हैं कि रिएक्टेंट मेरे पास दो या दो से ज़्यादा है, ठीक है, तो वो सभी रिएक्टेंट कंबाइन करके बनाएंगे प्रोडक्ट। अब अगर किसी एक रिएक्टेंट की अमाउंट रिक्वायर्ड से कम है तो जो प्रोडक्ट की अमाउंट होगी वो उसी रिएक्टेंट पे डिपेंड करेगी। That is called the limiting reagent, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि हमें बनाना है नींबू पानी, और मान लीजिए मुझे बनाना है पाँच ग्लास नींबू पानी, तो पाँच ग्लास नींबू पानी के लिए मुझे चाहिए पाँच नींबू और पाँच ग्लास पानी, ठीक है। अब मान लेते हैं मेरे पास चार नींबू है, तो कितने गिलास पानी बनेगा? चार गिलास। तो नींबू पानी बनाना किस पर डिपेंड हुआ? नींबू पे। नींबू कम थे तो नींबू वहां पे क्या कहलाए जाएंगे? limiting reagent, ठीक है। वही कंसेप्ट यहां पर अप्लाई होता है। तो in general case limiting reagent it is that species in a chemical reaction which is present in less amount. तो जो स्पीसीज लेस अमाउंट में प्रेजेंट है उसे कहते हैं limiting reagent, और limiting reagent का बिल्कुल ऑपोजिट हमारे पास होता है, we call that excess reagent. तो this is a species which is present in in more amount, ठीक है। उसके बाद हमारे पास एक टर्म आती है, we call that left species, कि एक्सेस है तो एक्सेस है, कुछ तो कंबाइन कर जाएगा, बाकी बच जाएगा, तो हमें बचे हुए स्पीसीज को पता करना है क्या होता है। So it is the amount of that substance which is present in excess and is left after the reaction। जैसे मैंने एग्जाम्पल लिया था नींबू पानी का, पांच ग्लास नींबू पानी बनाना था, लेकिन मेरे पास चार ही नींबू थे, तो चार नींबू से बना चार ग्लास नींबू पानी, तो जो पांच गिलास पानी था वो एक्सेस था, तो चार नींबू से बना चार गिलास नींबू पानी, तो एक गिलास पानी बच गया, तो वो हुई लेफ्ट अमाउंट। समझ गए सब बात ये वाली। एक एग्जाम्पल लेते हैं केमिकल रिएक्शन का। जैसे आ, मेरे पास है N two three H two, that will give me two N H three, यानी कि अमोनिया। अब from stoichiometry one unit of N two combines with three unit of hydrogen to give two units of ammonia. तो ये stoichiometry में बैलेंस्ड है अभी। तो लेट से मुझे कह दिया कि मेरे पास ना हाफ यूनिट है किसकी, एन टू की, और मेरे पास थ्री यूनिट है किसकी, एच टू की। तो मुझे पता करना है कि इन दोनों में से which one is limiting reagent. तो stoichiometry के according one unit N two combine करनी चाहिए थ्री यूनिट एच टू के साथ, ठीक है। और I can say that that three units of H two must combine with one unit of N two. But यहां पे ध्यान दे, three unit of H two है मेरे पास, बट यहां कितने हैं, half unit of N two. तो अगर थ्री यूनिट एच टू है तो उसको वन यूनिट एन टू से कंबाइन करना चाहिए फ्रॉम stoichiometry, बट मेरे पास कितनी है, हाफ यूनिट, तो एन टू क्या हुआ, limiting reagent. तो N two becomes limiting reagent and H two becomes excess reagent, और एच टू आफ्टर रिएक्शन बच जाएगा तो वो बनेगी हमारी लेफ्ट स्पीसीज। समझ गए सब बात ये वाली। इसे नोट करेंगे, फिर एक एग्जाम्पल की हेल्प से हम समझते हैं। ओके बच्चे, तो अब numerical एक ट्राई करते हैं ताकि हमारी अंडरस्टैंडिंग डीप और सिंपल हो जाए। ओके, क्वेश्चन है कार्बन प्लस ऑक्सीजन कंबाइन करके बनाते हैं सी ओ टू गैस, और क्वेश्चन दिया है four gram of carbon combines with sixteen gram of oxygen to form C O two. तो हमें रिएक्टेंट्स की अमाउंट प्रोवाइड की गई है, ठीक है। हमसे पूछता है calculate limiting reagent, ठीक है। हमसे पूछता है कि कैलकुलेट करेंगे amount of C O two formed, और third calculate amount of excess reagent left, ठीक है। तो हमें identify करना है limiting reagent को, हमें identify करना है excess reagent को, हमें अमाउंट पता करनी है सी ओ टू गैस की जो फॉर्म होगी, और हमें अमाउंट पता करनी है excess reagent की जो बच जाएगा आफ्टर the reaction. Okay, चलिए स्टार्ट करते हैं। बहुत ही सिंपल है, Stoichiometry का यूज करेंगे। आप पहले चेक करेंगे क्या हमारी इक्वेशन बैलेंस है या नहीं। तो one carbon, one carbon, two oxygen, two oxygen, so this is a balanced chemical equation. And from this equation I can see that one unit of carbon combines with one unit of oxygen. देखिए, excess reagent फाइंड करने के लिए हमें रिएक्टेंट्स का ही यूज करना है, क्योंकि वही आपस में कंबाइन कर रहे हैं, और जिसकी अमाउंट कम मिलेगी हमें stoichiometry के रिलेटिवली, वही हमारा limiting reagent होगा। ओके, तो अब मैं यूनिट को यहाँ पे मोल मान लेता हूं, कि मोल से सॉल्व करना इजी होता है। तो ये बन जाएगा one mole of carbon combines with one mole of oxygen. ठीक है, ओके। अब जो हमें मास दिए गए हैं उससे हम मोल्स निकाल लेते हैं। कार्बन का मास फोर दिया है, तो कार्बन के कितने मोल आ जाएंगे? Mole of carbon, given mass four, molar mass twelve, यानी कि कितना आ गया ये one by three mole. One by three का मतलब होता है जीरो पॉइंट थ्री मोल। ठीक है, ओके। नेक्स्ट हम फाइंड करेंगे ऑक्सीजन के मोल। तो मोल ऑफ ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का मास गिवन मास सिक्सटीन दिया है और ओ टू का मोलर मास थर्टी टू होता है, तो थर्टी टू यहाँ पर आ जाएगा, that will become zero point five mole. Clear? Okay, ध्यान देंगे। अब using the stoichiometry case, one mole carbon combines with one mole oxygen, so this implies zero point three mole carbon must combine with zero point three mole oxygen. समझे बात ये वाली? तो this comes out from the stoichiometry case that if if one mole of carbon combines with one mole of oxygen, therefore this implies zero point three mole of carbon must combine with zero point three mole of oxygen. इतने से कंबाइन करना चाहिए, बट हमें कितना दिया हुआ है? zero point five mole. zero point three से कंबाइन करना चाहिए, zero point five मोल दिया है, तो हमें ओ टू एक्सेस दिया हुआ है। ठीक है, तो ऑक्सीजन यहाँ पे excess reagent हो गया। तो अगर ऑक्सीजन excess reagent है तो ऑब्वियस सी बात है कार्बन क्या हो जाएगा? limiting reagent. तो हमने दो चीज फाइंड कर ली, excess reagent हमने फाइंड कर लिया और limiting reagent भी हमने फाइंड कर लिया। तो हमारा पहला पार्ट फिनिश हो गया। अब सेकंड पार्ट की बात करेंगे, हम कैलकुलेट करेंगे amount of C O two. और ध्यान रखें जो limiting reagent है उसी पर सी ओ टू की अमाउंट डिपेंड करेगी। इसे नोट करेंगे, फिर सेकंड पार्ट सॉल्व करते हैं।
Okay okay, चलिए बच्चे सेकंड पार्ट सॉल्व करते हैं। सेकंड पार्ट में हमें चाहिए सी ओ टू की amount and then we use again stoichiometry, क्योंकि कार्बन limiting reagent है तो कार्बन और सी ओ टू की stoichiometry का यूज करेंगे हम। And that says one unit of carbon gives one unit of C O two. मैं यूनिट को मोल से रिप्लेस कर देता हूं तो ये बन जाता है one mole of carbon gives me one mole of C O two. Mole कितने निकल के आए थे सी कार्बन के? ज़ीरो पॉइंट थ्री। तो अगर वन मोल ये है तो zero point three mole of carbon gives me zero point three mole of C O two. तो सी ओ टू के मोल्स आ गए ज़ीरो पॉइंट थ्री। हमें चाहिए अमाउंट। अमाउंट हम मोल में निकाल सकते हैं, बट क्योंकि क्वेश्चन में हमें अमाउंट ग्राम में दी गई है, मास की टर्म्स में दी गई है, तो सी ओ टू की अमाउंट भी हम मास की टर्म्स में निकालेंगे। And we know that mole होता है given mass divide by molar mass. ठीक है, मोल कितने हैं? Zero point three. Given mass हमें फाइंड करना है। सी ओ टू का मोलर मास कितना होता है? Forty four. So this implies given mass becomes forty four into zero point three and that will become one thirty two, यानी thirteen point two gram. So this will be our answer for the C O two amount. इतनी फॉर्म होगी सी ओ टू की। तो सेकंड पार्ट पूरा हो गया। अब थर्ड पार्ट की बात करेंगे। excess reagent जो बच जाएगा उसकी कितनी अमाउंट बचेगी हमें वो फाइंड करना है। इसे नोट करेंगे, फिर थर्ड पार्ट सॉल्व करते हैं। ओके, चलिए बच्चे अब थर्ड पार्ट सॉल्व करते हैं। थर्ड पार्ट में हमें चाहिए amount of excess reagent left. ठीक है, फ्रॉम this case जो ऑक्सीजन के हमारे पास मोल बने थे they were zero point five mole, and from stoichiometry जितने मोल ऑक्सीजन के रिएक्ट हुए थे they were zero point three mole. Total mole थे ज़ीरो पॉइंट फाइव, रिएक्टेड मोल है ज़ीरो पॉइंट थ्री, तो जो मोल ऑक्सीजन के बच जाएंगे they will be zero point five minus zero point three, that mean zero point two mole. तो ऑक्सीजन के ज़ीरो पॉइंट टू मोल बच जाएंगे। अब हम इन मोल को ग्राम की टर्म्स में चेंज करते हैं। तो मोल होता है, you all know that very well, given mass by molar mass. Mole है ज़ीरो पॉइंट टू, गिवन मास हमें फाइंड करना है, मोलर मास ऑक्सीजन का थर्टी टू होता है। So this implies given mass becomes thirty two multiply zero point two, that means six point four gram.
six point four gram amount of oxygen will be left behind after the completion of reaction. समझ गए सब बात ये वाली, नोट कर लेंगे इस चीज़ को। तो बच्चों ये था हमारे पास limiting reagent concept के बारे में। I think जो हमने पढ़ा आज सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। अगर कोई भी डाउट आपको अराइज होता है तो कमेंट सेक्शन में डाउट पूछ सकते हैं, ठीक है। ओके, नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे कुछ टॉपिक्स जो रिलेटेड होंगे कॉम्पिटिटिव एग्जाम से, और वो टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो टॉपिक जेई मेंस में काफ़ी बार देखे जा चुके हैं, ठीक है। तो आज के लिए हम इतना ही करेंगे, बाकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay healthy, be safe and bye to all.